नमस्कार वच्चों आज हम पाठका सार कर रहे हैं चिठियों की अनूठी दुनिया और इसकी समरी आज मैं आपको बताऊंगी तो लेखक यहाँ पर पत्र की महत्ता बताते हैं महत्तों बताते हैं कि आज का युग व्यज्ञानिक युग है मनुष्य के पास अनेक संचार के स साधन हैं यानि कॉम्यूनिकेशन के लिए उसके पास बहुत सारे तरीके हैं फिर भी मनुष्य पत्रों का सहारा जरूर लेता है वे कहते हैं इनके नाम भी भाशा के अनुसार अलग-अलग हैं तेलगु में पत्रों को उत्तरम कहा जाता है कंणड में कागद संस्कृत में पत्र उर्दू में खत और तमील में कडीद कहा जाता है आज भी कई लोग अपने पुर्खों के पत्र सहेज कर रखे हुए हैं हमारे सैनिक अपने घर वालों के पत्रों का इंतचार बड़ी बेसप्री से किया करते हैं लेखक ने बताया कि आज भी सिर्व भारत में प्रति जौहलाल नेहरू ने भी पत्र के महत्व को माना है स्विकार किया है यहां पर लेखक कहते हैं कि बीसमी सताप्ती में पत्र केवल संचार का साधन ही नहीं अपी तो एक कलामानी गई है इससे पठेक्रम का हिस्सा बनाया गया और कई पत्र लेखन प्रतियोगिताएं आयोज इस संसार में कोई पी ऐसा मनुष्य होगा नहीं जिसने कभी पत्र ना लिखा हूँ लेकिन आज के प्रेप्रेक्षे में देखें तो ये बात सत्य लगती नहीं है पत्र सिर्फ संचार माथ्यम ही नहीं है बलकि ये मार्ग दर्शक की भुमी का भी निभाते हैं मोबाई से SMS तो लोग मिटा देते हैं लेकिन पत्रों को हमेशा सहीज का रखा जा सकता है आज भी संग्राले में महान हस्तियों के पत्र सोभा बने हुए हैं म्यूजियम में आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको बहुत सारे पत्र दिखाई दे जाएंगे जो बड़े बड़े लोग पत्र लिखा करते थे जैसे नेहरुजी के पत्र हैं गांधी जी के पत्र हैं और महात्मा गांधी के पास पूरे विश्व से पत्र आया करते थे और वे उनका जवाब तुरंत लिख करके देते थे रविंद्र नाठ टैगोर और महत्मा गांधी के पत्र वेवार को महत्मा और कवी के सीरशक से प्रकाशित किया गया है भारत में पत्र वेवार की परंब्रा बहुत पुरानी है सरकारी पिक्षा घरेलू पत्र मुख्य भूमे का निभाते हैं क्योंकि ये आम लोगों को जोड़ने का करे करते हैं चाहे गरीब हो या अमीर सभी को अपने प्रेजनों से प्राप्त पत्रों का इंतजार रहता है आप सभी को पता ही है गरीब बस्ती में तो मनियोड़ जब लेकर के डागिया आता है तो उसे देवता की तरह पूजन किया जाता है और लेखक पताता है कि आजकल इतने संचार के साधन हो गए हैं लेकिन पत्रों की चिठीयों की अलग ही महतपूर घुपूमे का है और पत्रों की दुनिया भी अजीब हो गरीब है और उसकी उपयोगिता हमेशा बनी रहती है पत्र जो काम करते हैं वह संचार का आधुनिक तमसाधन भी काम नहीं कर सकता पत्र के जैसा संतोष फोन या समस का संदेश कहां दे सकता है पहले जमाने में कबूतर से घोड़े से अन्य चीजों से पत्रों का प्रयोग किया जाता था भेजा जाता था दूर दूर तक क्योंकि आवागमन के साजन नहीं थे बसे नहीं थी ट्रेने नहीं थी तो फिर अपनी बात पहुंचाने के लिए ज़दतर कबूतर की द्वारा पत्रों का भेजना किया जाता था लेकिन फिर एक जमाना ऐसा आया जब डाकिये आने लगे चिठिया लिखी जाने लगी और एक जगे से दूसरी जगे पर पहुंचाई जाने लगी बहुत पहले के समय में केवल राजा लोग पत्र लिखा करते थे और वो खोड़े के द्वारा घुड़सवार से और हाथी के द्वारा पत्रों को भेजा करते थे आज कल वर्टसेप चल गया है मैसेज और मुबाइल फोन का इस्तेमाल बढ़ गया है लेकिन चिठियों का काम चिठियां ही करती हैं अगर बात करें हम यहाँ पर की सहित्य और कलाकी तो यह सब नए जो तमाम जगड़े हैं नई घटनाई हैं इनकी जड़ी पत्र है हम देखते हैं कि राधनीती में क्या उथल पुथल हुए है उस पर भी पत्र लिखे गए हमारे सहित्य में किस तरह के उता चड़ावाई यह भी पत्र लिखे गए तमाम तेरे के विवाद, जगड़े, नही नही घटनाई इन सब की जड़ जो है वो पत्र ही होते हैं पत्रों के द्वारा हमें इन सब के बारे में जानकारी मिलती है दुनिया का बहुत सारा इतिहास चिठ्छियों पर आधारित है मानब सब्व्यता किस तरह से विकास में आई यनि हम मनुश्य की जो सब्व्यता है हमारी वो किस तरह अपने इस रूप में आई इसके बारे में भी हमें पत्रों से जानकारी मिल जाती है कोई भी देशो पत्रों का अपना महत्व है पत्र यादों को सहेज कर रखते हैं इसमें कोई भी संधे नहीं है पत्र यादों को संभाल करके रखते हैं जो बातें लिखी जाती हैं वो स्थाई रूप से हमारे सामने उपलब्ध होती हैं उसे कोई मिटा नहीं सकता है अगर हम पत्रों को संभाल करके रखें सबका पत्र लिखने का अपना अपना तरीका होता है और हर पत्र का अपना एक दाइरा होता है कुछ लोग खुल करके बात करते हैं तो कुछ लोग अपनी बातों को छुपा जाते हैं दुनिया भर में हचारों करोडों पत्र रोज लिखे जाते हैं अफी भी यही चलन है लेकिन थोड़ा सा कम हुआ है लेकिन जब पत्र लिखे जाते हैं तो उनको सही व्यक्ति तक पहुचाने के लिए सही पते तक पहुचाने के लिए अफी भी उन लोगों को उनकी तलाश रहती है और उनका इंतजार रहता है भारत में ही रोज साड़े च संचार करोड लगभग चिठियां डाक में डाले जाती है जिससे हमें यह पता चलता है कि पत्रों का क्या महत्व है इस तरह से आज मैंने आपको पंडित जवालाल नहरू ने सन निशो तेपन में एक बात कही थी उन्होंने क्या कहा था कि हजारों साल तक संचार का साधन के किवल हर कारे या फिर तेज घोड़े रहे हैं उसके बाद पहिये आए पर रेलवे और तार से भारी बदलाव आया तार ने रेलों से भी तेज गती से संबात पहुंचाने का सिलसला सुरू किया और अब टेलीफोन वायलेस और आगे रडार दुनिया को बदल रहे हैं यहा संदेश पहुंचाने के लिए साधन नहीं होते थे तब हर कारा ये काम किया करता था अगर बात करें पिछले सो वर्षों की तो लेखन कला ने एक कला का रूप ले लिया है और यह कला सीखी भी जाती है पत्र लेखन की कला को सुधारने के लिए कुछ खास तरह के प्रयास क दुनिया के कई देशों में पत्र लेखन के मुकाबले होते रहते हैं और अगर बात करें विश्व डाक संग की और से आयजीत की गई लेखन पत्र प्रतियोगिताएं जो हैं उनकी तो 16 वर्ष से कम आयू के लोगों के लिए ऐसी प्रतियोगिताएं किये जाती हैं और यह सन 1972 से शुरू हो गई थी आज भी गउं में चिठ्चियों का आना जाना लगा रहता है और ब्यापारिक डाक की संख्या लगातार बढ़ रही है क्योंकि लोगों का बिजनिस बढ़ रहा है अगर आप बारिक से पत्रों की तह में जाएं तो आपको कोई भी ऐसा नहीं मिले जिसने कभी किसी को पत्र ना लिखा हो या ना लिखवाया हो या पत्रों का बेसब्री से इंतचार नहीं किया होगा हमारे सैनिक पत्रों का पहुत उत्सुक्ता से इंतचार करते हैं उसकी कोई मिसाल नहीं है और एक दोर था पहले का दोर था जब महीनों तक पत्रों का इं तो इस विकास ने दूरी को बहुत कम कर दिया है हमारी सीमा पर जो सहनिक मोजोद होते हैं अपने घर से पत्रों का इंतचार करते हैं और आज भी यह सिति है कि जहां इंटरनेट अधिक काम नहीं करते हैं तो पत्रों का इंतचार सहनिक किया करते हैं अगर हम बात करें विरास संधान कर सकते हैं अगर अगर आपने चैनल को सबस्क्राइब कर लीचिए आपको पत्रों की चिठियों की दुनिया के बारे में आज जानकारी जोदी है इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप देखती रही चैनल को थेंक you for watching कर दोलिक झालक तूमन कर दो बड़ी है… कर दो पालक खोता हुआ जहीं है रहां को के ओड आज कर दो, तो ≈ है रखла ओड़ एड़ी क्पालक में? रखे हैं आज के लke एंधा कर दो कर दो कर दो कर दो